हेलो प्यूरिफुल पीपल, वेल्कम्सू लगनू लोकल्स, आज हम बात करने वाले हैं, हौकिंग्स के निव लॉंच के बारे में, जो कि 2022 का है, और हौकिंग्स ने बहुत ही रिवोलुशनरी प्रोड़ाइट निकाल रखा है, डच ओवन के नाम से, तो आज हम अन्बॉक्स रखा है, तो चलिए पहले इसको जल्दी से अन्बॉक्स कर लेते हैं, फिर इसके बारे में बात करते हैं, और जैसे कि यहां पे आप देख सकते हैं, यहां पर यहां पर यहां बेकिंग कर सकते हैं, और साध ही साध यह कुक एंसर्व है, मतलब इतना अच्छा लगता है यह यहां पर यह रहा और यह जो आपका Dutch oven सामने आपकर यह रहा और यह आपको मिलता है 3L capacity में यह 3L capacity का है और यह आप directly अपने gas stove में यूज़ कर सकते हैं अगर मैं weight की बात करता हूं तो weight काफी जादा heavy और अच्छे weight में आता है सबसे पहले इसका first look में आपको दिखा देता हूं तो यहां भी hawkins का new dutch oven है डाइकास में है काफी heavy weighted में अंदर की तरफ से इसमें nonstick coating होती है और डाइकास pan जो होता है उसकी अच्छी खासी आपको thickness मिलती है अभी ताक आपने thickness की बात करियोगी 3mm, 3.5mm, 2.5mm बट यहां पे extra thick base है 7.5mm, बहुत जादा heavy base है नीचे की तरफ आपको देखने को मिलता है और इसका अगर नॉर्मल डिसका design की बात करें तो inner surface आपको nonstick coating में मिलता है जो की oval shape का होता है इसमें multi-purpose आप कोई भी चीज़, vegetables से लेके, rice से लेके, even इसमें oven में आप baking भी कर सकते है तो यह एक न आपको देखने को मिलेंगे 2 accessories जिसमें आपको थोड़े से बड़े साइस का spatula मिलेगा जो कि आप इसके अंदर easily use कर सकते हैं और इसके साथ आपको wash करने के लिए यह मिल जाएगा, इस scrubber जिसकी वरे से इसके surface को harm नहीं होगा, तो चलिए यहाँ पे पहले सबसे पहले इसके Dutch oven के lid को देख लेते हैं, यहाँ पे lid की designing भी काफी अलग तरीके की दिये है, generally हम लोग rounded lid के बारे में बात करते हैं, यहाँ पे over lid दिये है, जो कि internally lock हो जाती है इसके साथ, तो अगर एक complete look अगर आप Dutch oven का देखना चाहते हैं Hawking's का, तो वो यह रहा, इसका 360 degree view भी मैं आपक एक अच्छी से दिखा देता हूँ, तो यहाँ पे यह रहा है, इसका 360 degree view, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, side में lift करने के लिए काफी अच्छी gripping भी दे रखी है, और यह outer surface आपको completely red color का मिलेगा, यहाँ पे Hawking's की marking मिलेगी एक तरफ आपको, साधी जाद यह glass lid जो मिलेगा, तो बहुत जादा tight नहीं मिलेगा, जिसकी वज़े से, जो extra steam है, वो side side है, थोड़ी बहुत evaporate होती रहेगी, इसके जाद आपको instruction manuals मिलेगी, guarantee card मिलेगा, company इसकी two year की guarantee देती है, ओपर की coating की, और यहाँ पे एक आपको unique number मिलेगा, जो कि इसके अंदर printed होग नहीं दे रखी है, और यह मैं first time unbox कर रहा हूँ, क्योंकि अभी 2022 का new launch है, यह देखे, में की manufacturing है, अगर इसकी बात करी जाए, 2300 रुपीज का है, हाला कि इसकी quality दी हुई है, इसकी क्या सकता हूँ कि यह काफी अच्छी quality में आपको यह available करा है, hawking, तो यहाँ पे 2300 रुपे with lid made, Dutch oven मिलना है 2 year warranty के साथ, तो अगर आप अपने घर के लिए plan कर रहे थे, ऐसा cook and serve bowl जो की oven में भी आप reheat या bake कर सकते हैं, तो यह एक बहुत जादा अच्छा option है, warranty card आपको booklet के साथ ही मिल जाता है, जो की बहुत अच्छा है, और अब recent में बहुत जल्द आने वाली है, online warranty, online warranty में क्या है कि अगर आपने अपने आपको register कर लिया, online warranty के लिए, तो hawking में card समाल के रफने की ज़रत नहीं, आपका product register हो जाएगा, जो भी इसकी warranty 2 से 5 years की होती है, उसके pass में, तो यह आपका रहा, Dutch oven कैसा लगा, जरूर बताएगा, बिल्कुल brand new launch है, hawking की तरफ से, और मुझे लगता है, यह unique item है, जो hawking काफी हद तक, काफी अची तरीके से इसको आगे market में जरूर प्लेस करेगा, तो आज की video के लिए इतना ही, thank you so much, keep supporting us.